नमस्काइट तिजस्वनिक आईकर में आप सबका स्वागत है मैं हूँ ममता चोपरा इसे विडमना ही कहेंगे कि इनसान जानवरों से डरता है और यही जानवर हैं जो इनसान के सबसे अच्छे दोस्त भी कहलाते हैं हमारी आज की तेजस्वनी एक ऐसी महिला है जो इन्हीं इनसान जानवरों के संबंधों से ही तालुक रखती हैं आप हमारे देश की पहली wildlife biologist हैं जिनोंने तीन दशक का लंबा समय बाग की study पर बिता दिया है यानि ना केवल बाग बलकि इनके संरक्षन के साथ साथ आधिवासी समुदायों के भी अध्यन और उनके लिए भी आप लगातार काम कर रही है बलकि देश और विदेश के कई विलिप्त होती प्रजातियों पर भी आप काम कर रही है कितने ही जंगलों का आपने भ्रमन किया है जिन्दी का एक बड़ा हिस्सा आपने इन जानवरों के अध्यन पर ही बिता दिया है और इसे लिए आपको नाम दिया गया है टाइगर प्रिंसस का हमारी आत की तिजस्वनी है डॉक्टर लतिका नात किसी अंजान राह का रुख करने के लिए हिम्मत के साथ साथ आत्म विश्वास भी होना जरूरी है डॉक्टर लतिका नात ने ना केवल एक ऐसे क्षित्र में कदम रखा जो पूरुष प्रधान माना जाता है बलकि जो अंदेखे खत्रों से भी भरा है जिन्दगी के तीन दशक बागों के संरक्षण को समर्पित करने वाली डॉक्टर लतिका लेखक, फोटोग्रफर और वन्यजीव संरक्षण वादी है बागों पर डॉक्टरेट करने वाली पहली भारती होने के अलावा, आप देश की पहली महिला है जो वाइल लाइफ बाइलिजिस्ट बनी भारत में बागों के संरक्षण के लिए 1990 से काम करही लतिका ने उस दौर में ही इस मिशन के लिए सैटेलाइट इमेज अनालिसस और जोग्रफिकल इन्फरमेशन सिस्टम्स का उप्योग किया उनके काम की विशेशता ही है कि 2001 में नाम मिला टाइगर प्रिंसस का हफ्तों तक जंगलों में खतनाग परिसित्यों का सामना करते हुए विभिन प्रकार के जानवरों पर रिसर्च करते हुए लतिका ने सभी बिग कैट्स पर तो अध्यन किया ही साथ ही कई किताभे भी लिखी है मध्यपरदेश के कानहा और बांधवगर में कई दशकों तक आदिवासियों के कल्यान के लिए भी कारे करती रही है सेव दे टाइगर अभियान से जुड़ी लतिका कई अंतराष्ट्रे संस्थाओं के साथ काम कर रही है अनेक राष्ट्रे अंतराष्ट्रे पुरसकालों से सम्मानित प्रकृती और वन्य जीव विशेश कर बाख के संरक्षण के लिए समर पे डॉक्टर लतिका नाथ ही है हमारी आज की तेजस्विनी तो आईए करते हैं मुलाकात डॉक्टर लतिका नाथ से लतिका जी बहुत बहुत स्वागत है आपके तेजस्विनी में आपको देखकर ये करता ही महसूस नहीं होता कि आप इन खतनाक जानवरों के बीच जंगलों में जाकर समय बिताती हैं डर नहीं लगता? डर बिलकुल नहीं लगता पर अच्छा है कि आपने ये पूछा क्योंकि पूरी जिन्दगी लोग मुझे मिलके यही सवाल करते आएं कि आप बिलकुल लगते नहीं है कि आप ऐसे काम करते हैं मेरा सवाल ये है कि लगना कैसे चाहिए? मतलब आप इतनी डेलिकेट हैं और इतनी सौमे लग रही है देखने में जब कि ये अमोमन ये माना जाता है कि जो जंगलों में जाते हैं जो इन जानरों के बीच में खतरनाक हालात में काम करते हैं तो जाहिर है बड़े रफ टफ टाइप के होते होंगे वो एक बाल बताईए कि जब आप यहां जाती हैं जानरों के बीच अध्यन करने के लिए तो इतना खतरनाक महौल होता है किस किस तरह के खतरे आप महसूस करती हैं या आप फेस करती हैं जब अपने इस अध्यन के लिए आप जंगलों में जाती हैं शुरू शुरू में बहुत मुश्किल है, शहर से निकल के माबाप की घर से जंगल में जाना बहुत ही कठिन कदम था, उस समानी में मोबाइल फोन नहीं थे, एक बार जंगल में घुस गए और अगर गारी ब्रेकडाउन हो गए या कोई खत्रा का सामना करना पड़ा तो मांगने की भी कोई तरीके नहीं थे, उस समय आप अपने आप, अपने आपको बचा के बाहर ला सकते थे और कोई रास्ता नहीं था, पर धीरे-धीरे अब तो टेक्नॉलोजी भी बहुत बदल गई है, सबके पास मोबाइल फोन्स हैं, पार्क के बीच में इधर-उधर वा के ऐसे होते हैं, जहां पे आप बिल्कुल अकेले होते हैं, और मेरे ख्याल सबसे कठेन चीज ये था, कि आप अकेले जरूर होते हैं, पर कमजोर नहीं, और आप अकेले इनसान जरूर हैं, पर अकेले नहीं, क्योंके पूरी प्रकृती आपके साथ है, उस जगे, क्या बात है बड़ी खुलसूरत बात कही है अगर आप इस तरीके से समझे तो लेकिन आपने तो बागों पर डॉक्टरेट की है जी और कब आपको लगा ये कि जिंदगी में यही आपका पैशन है या आप जंगल और चांगरों या बागों के बीच में ही इनी के अध्यन पर के वन्यप्राणियों पर करूंगी और मेरा में इंट्रेस्ट था स्नो लेपर्ड पर जिस साल मुझे पीच्दी करना था उस साल टेर्रिजम सबसे जादा हाइट पर था और अच्छली 1991 में हमारे परिवार पर काफी हमले हुए और साथ लोग जो हमारे ले काम करते थे उनको मारा गया और हमारा घर भी इंसेंट्री बंब से उड़ा दिया गया था तो उसके बाद सबने सोचा कि यह बिलकुल संभवी नहीं है कि मैं वहां रह के कुछ भी रिसर्च कर पाऊंगी तो मैं मिली थी एचेस पवार सहाब से हमारे प्रोजेक्ट टाइगर के भी डिरेक्टर रहे हैं और फिर वाइल लाइफ इंस्टिट्यूट की स्थापना करके वहां के भी डिरेक्टर थे तो उन्होंने मुझे बुलाया और बोला कि मैं तुम्हें एक चालेंज देना चाहता हूं कि हमारे राष्ट्य परानी पर किसी ने आज तक कोई रिसर्च नहीं किया है तो क्या तुम कर पाओगी तुम्हारे में ही यह है हिमत कि तुम यह चैलेंज एक्सेप्ट करो और यह काम करो तो मैंने का ज़रूर और वैसे भी बचपन से बड़े कैट्स का शौक था और बहुत सालों से मैं पढ़ रही थी यह रिसर्च के बारे में जो स्मिट्सॉनियन इंस्टिट्यूट कर रहा था नेपाल में तो जैसे ही मोका मिला मैंने हां बूला और समय लगा परमेशन लेने का सब कुछ करने का और आसान नहीं था पर किया मगर आपने तो विश्व के सरश्रेष्ट लोगों के साथ काम कि किया है ऑक्सवर्ट से जाकर आपने डिगरी की अध्यान किया इतने सालों का अध्यान क्या कुछ हासिल हुआ आपको इस अध्यान से मेरे ख्याल सबसे बड़ी बात यह है कि जिस आलाके में मैं काम करती हूँ कानहा बांधवगर्ड मध्यवरदेश बहां पर मैंने करीब असी गाउं में काम किया है तो वो लोग अब समझते हैं कि मैं उनकी अपनी हूँ और आज जो भी कुछ काम होता है वहां पर वो मुझे उस में एक भाग देते हैं और जो मैं बोलती हूँ उसका रिस्पेक्ट है उसका वजन है और लोग मानते हैं वो बात अभी भी जब मैं उन एरियास में जाती हूँ लोग दूर-दूर से मिलने आते हैं और जब आप कुछ करते हो जिससे एक जानवर या एक इनसान की जिन्दगी बदल जाती है तो लगता है कि आपका जीवन सफल हो गया और ऐसे तो मैंने बहुत बात किया है तो थोड़ा छोटा छोटा काम है पर जो भी करती हूँ असली काम होता है और फरक पड़ता है किसी को आपके जब चाहे हम फेस्बु पर बहुत अच्छी है जिस तरीके से आप इन बिग कैट्स जिनको हम कहते हैं चाहे हम चीता की बात करें पाफ की बात करें जब आप इनका अधियन करने के लिए जंगल में जाने का सोचती है क्योंकि हम सिर्फ उतना ही जानते है जिता हमें टीवी पर देखने को मिलता है कामरे के लेंज के जरीए देखा गया होता है उसके पीछे की कहानी क्या होती है अब मैं आपको एक एक्जामपल देना चाहूंगी अभी कुछ महीनों पहले मैं साथ अमेरिका में चिली गए थी माइनस 10 से माइनस 20 डिग्री सेंटिग्रेट था हम रोज सुभे साड़े पा इसके बारे में मैंने बहुत पढ़ा था पर मैं कभी अपने आप मिल्क नहीं पाई थी स्टाडी नहीं कर पाई थी तो वहां पे एक आदमी है जो 20 साल से इन बिल्यों को फॉलो कर रहे हैं और उनको स्टाडी कर रहे हैं या प्यूमा भी तरीके का बाग होता है बाग ही हो बड़ी बिल्यों में से एक आमोमन हम बिल्ली कहते हैं तो लोग किसी और तरीके से सामाज में बिल्ली की बाद करते हैं तो मैं बड़ी ग्रेट कैट्स की बाद कर रहे हूं जिसमें टाइगर, लेपर्ड, लायन, चीता, प्यूमा, जैगवार, स्नो लेपर्ड, ये सब ही ये सब आते हैं तो उन में से एक प्यूमा है जो सिरफ अमेरिकाज में पाया जाता है और हम ये प्यूमा के पीछे साड़े पांच बजे सुबह से आठ बजे शाम तक पहारों में घूमते थे, पहार चड़ते थे और इस दौरान मैं सतरा प्यूमा से मिली एक महीने में और सबसे नजदीक मैं मेरे ख्याल तीन फुट की दूरी पे थी पैदल, निहते, बिलकुल ठन बरफ पड़ रही है और ये इतना करीब की मैं जीवत हूँ क्योंके वो चाहते थे कि मैं जीवत हूँ लेकिन आपको डर नहीं लगता इन हालात में? नहीं, बिलकुल नहीं मेरे मैं ख्याल भीड में, DTC बस में इन चीजों में जादा डर लगता है वहां पे नहीं क्योंकि वहां पे एक तो मैंने एक और कोर्स भी किया हूँ है मैं अनिमल कम्यूनिकेटर भी हूँ तो थोड़े बहुत बोड़ी लैंग्वेज और तेलेपथिक कम्यूनिकेशन से समझ आता है कि क्या है जानवर के मन में तो हम कितना उसके पास जा सकते हैं कितना उसे पुष कर सकते हैं कब हम उसके परसनल स्पेस में एंटर कर रहे हैं और वो वर्निंग दे रहा है कि और पास मता हो वो चीजे होना बहुत जरूरी है आम आदमी सीदा उटके बाग के पास नह जिले अनुभव हैं जिनके बारे में हम जानेंगे लेकिन फिलहाल यहां वक्त चला एक ब्रेक का आप देखते रहें तेजस्विली पहला अक्षर अरट लो तो वह से एक विद्वान होगा पकी होगी बुनिया देटो हसे हिंदुस्तान होगा अजय करो जरो जरो तो बंकी बाद करो वंडर सिमेंट एक परफेक्ट शरौत ये लो बुद्डियू सार आज से आपको पेट्रोल पे 20 परसेंट का डिसकाउंट मिलेगा 20 परसेंट लोटर लगे तो मैंने बागी के पैसे इंप्ट एंडालेंगा वो तो आपके आप मेंना 45 की स्पीट पे गाड़ी चलाईए रेड लाइट पे इंजन आफ कर दीजिए 20 परसेंट पेट्रोल तो जरू बचेगा बात तो बही है न ब्रेक के बाद आपका स्वागत है आप देख रहे हैं ते जस्विनी जिसमें आज हम मुलाकात कर रहे हैं डॉक्टर लतिका नाथ से जो देश की पहली वाइड लाइफ बाइलिजिस्ट है लतिका जी हम लगाता है आप से इन जानवरों की बात तो कर रहे हैं लेकिन आप विश्व के बड़े जंगलों में आप गई हुई है कई बिलुप्त प्रजातियों को आपने देखा है ऐसे कौन-कौन से खतनाक जानवर हैं जिन पर आपने अध्यन किया है और जो वाकई यादकार है हर एक बिल्ली जिससे मैं मिली हूँ खास थी और हर एक मुलाकात यादगार है पर हाथी भी उतने ही यादगार है रिसंटली मैं गलापगस गई थी और वेल शाक्स के साथ डाइविंग की थी और उनकी फिल्मिंग की थी और जब आप 16 मीटर लंबे मच्छी से मिलते हैं समुद्र के बीच में और आपको समझ आता है कि आप कुछ भी नहीं है उसके सामने हमाने ते लिए कुछ आप तो अपने एक तैंक हवा पे निरभर हैं ना आ उतना तेज स्विं कर तैर सकते हैं ना आप उसके रास्ते से हट सकते हैं बहुत लबड़ी लॉप्स के पीछे मैं गई हूं विल्स के पीछे में गई हूँ भालू स्टाडी किये हैं और सारी बड़ी बिल्या पर अलसो राइनोसरस और बहुत सारी चिडिया तो बहुत ही अलग अलग अनुभव हैं और कभी रेगेसान में, कभी पहाडों के उपर, कभी समुद्र के बीच में तो जिन्दगी बिल्कुल अलग किसम से जी है मैंनी यह जरूर जाना चाहेंगे कि जब आप इतना वक्त इन जानवरों के साथ इनके हैबिटाट्स में, इनके जंगलों के बीच में बिताती हैं, जब वापस आते हैं तो मुश्किल नहीं होता है नहीं मेरे ख्याल हर एक औरत सीख जाती है बच्पन से अलग अलग रोल्स को है इसलिए फरक नहीं पड़ता आप यहां पे मैं साडी में बैठी हूं वहां पे मैं स्कूबा गयर पहन के समुद्रों में जाती हूं तो जो जहां जैसे रहना है आपनी आपको उस मोल्ड में डालना पड़ता है कितना इस जिंदगी ने अपने अनुभवों ने तीस साल क वक्त ने आपको एक व्यक्ति के तौर पे कितना बदला है आपके इन अनुभवों ने बहुत बदला है सबसे ज़्यादा जो मैंने सीखा है वह है पेशन्स क्यूंकि जब नाट्रल वर्ल में आप जाते हो वह अपने पेस पे सब कुछ होता है आप यह नहीं बोल सकते कि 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 आप जा के एक किल करो कम एक किल शूट करने के लिए पूरी जिंदगी निकल जाती है एक फोटोग्राफ लेने के लिए 11 घंटे 13 घंटे बैठना पड़ता है एक ही जगा में भूक और प्यास भुला के तो पेशन्स बहुत बहुत जरूरी था अगर मैं इस काम में कुछ भी करना चाहती है तो करती में एक नियम होता है सर्वाइवल आफ तो फिटेस्ट और ये कई तरह अग विभिन सतर पर नजर भी आता है आप जब काम पर ऐसे जाते हैं जंगलों में आपको तो ये बहुत बार नजर आया होगा बहुत करीब से आपने देखा होगा कोई ऐस जब एक छोटे से हिरन को बाग पकड़ने जाता है कि आप उसे बचा लो पर वो भी सीख होती है कि आप बीच में इंटर्फियर नहीं कर सकते हो और सब कुछ इतना तेज होता है कि सोचने का टाइम नहीं होता है कुछ सेकंड का मामला होता है तो आप बैठे हो और आप पि महीने से एक हिरन के बच्चे को देख रहे हो और पांच सेकंड बाद कहानी बदल जाती है तो आप कभी समझ भी नहीं सकते कि यह होना है पर यह इंसानों के साथ भी होता है पर लगता है कि बहुत आपकी दिल को छुआ है ऐसी कई घट्नाओने काफी होता है और अभी भी अभी भी रात को आके रोती हूं पर फिर अगले दिन उठके वापिस जाती हूं क्यूंकि वही प्रकृती है आप लेके काबे हैं आपने कई किताबे लिखी है खास तोर पर जब आप इथूपिया गई और आपने इमो ट्राइब पर काम किया और एक खुबसरों तस्वीरे खीच के लाई आप पर कौन-कौन सी खास किताबे हैं जिन पर आप लिख रहे हैं आपने तो बच्चों के लिए भी किताब लिखी है और आजकल मैं ग्रेट कैट्स के ऊपर एक बुक लिख रहे हूं जिसमें आठ दुनिया के सबसे बड़े बिल्यां के बारे में चैप्ट एक बहुत important मुकाम है क्योंकि मैं जिन्दगी भर चाहती थी कि मैं कम से कम हर एक प्रजाती के बड़ी बिल्ली से एक बार मिलूं और आपने कर दिखाया और मैंने किया और बहुत टाइम लगा बहुत मेहनत लगी पर कर दिया अच्छा आपने hidden India किताब भी लिखी है क्या क कुछ खास है इस किताब में और जो आप इमो ट्राइब के ओपर क्योंकि यह वो है वो जन्जातिय समुदाये हैं जो कई सौ सालों से बिलकुल अलग ठलग रहते हैं आप उनके बीच जाकर आपने उनको फोटोग्राफ किया क्या था अनुभाव और कैसी है यह जन्जातिय रुक गया था हाम हजारों साल से कुछ बदला नहीं है ना इनके पास कोई आधूनेक वस्तु है ना इनके पास कोई टेक्नोलोजी है ना इनोंने कभी अपनी छोती जगा से बाहर दुनिया देखी है बिजली, हॉस्पिटल्स, मेडिसन, स्कूल, कुछ भी नहीं है पर कुछ साल पहले एथियोपियन गवर्मेंट ने फैसला किया कि इस इलाके में डिवेलप्मेंट आना चाहिए और इस रीजन में पांच बहुत बड़े बांध बन रहे हैं जिससे इस रीजन का पूरा रूप बदल जाएगा और अब मेडिकल फेसिलिटीज, एडुकेशन और बाहर से टूरिजम इस एरिया में आ रहा है आपने भारत में भी जनजाते समुदाय या जुस्थाने समुदाय है जंगलों के उनके साथ बहुत काम किया है ये जो मैन वर्स अनिमल की एक फाइट है आदमी बनाम इनसान बनाम जानवर की जो लड़ाई है इसको आपने कितने करीब से देखा है बहुत करीब से देखा ह पर क्या हो रहा है जानवरों की जो जगा थी वो छोटी होती जा रही है और आदमी उनकी जगा में घुस रहा है तो जो जानवर एक एरिया में रहते थे और उनको उस इलाके से खाना और पानी और सुरक्षा मिलती थी अब वो उनसे चीना जा रहा है तो वो अपनी सर्वाइवल के लिए जो कर रहे हैं उससे कभी-कभी इनसान को हानी होती है या प्रॉब्लम्स होती है जैसे अगर आपने कोई नॉर्मल ग्रास्लैंट को निकाल की खेत लगा दिये तो वो क्रॉप रेटिंग करेंगे क्योंकि उनको तो कुछ खाना चाहिए और आपने उनके लिए कुछ अल्टरनेटिव नहीं किया है बहुत कठिन होता है क्योंकि एक छोटा किसान साल भर में एक फसल होगाता है जहाँ बारिष का पानी होता है उस समय वो धान होगा लेता है और दो दिन में वो पूरा नर्ष्ट हो जाता है क्योंकि जानवर आके वो खा जाते हैं और उस परिवार के लिए तो बहुत कठिन सिचुवेशन होती है इस हालत में वो कभी-कभी जानवरों को मारते हैं या कॉन्फिलिक्ट होता है तो दोनों तरफ से प्रॉब्लम ही है आप तो टाइगर कॉंजर्वेशन पर काम भी कर रही है और हम लगाता है यह भी ख़वरों में सुनते रहते हैं कि टाइगर का आंक्रा बढ़ रहा है क्या इसके पीछे भी वो तमाम कोशिशे हैं जो आपने भी किये क्योंकि आपने भी कई सुझाब दिये जिनके उपर काम किया गया तो यह असंभव था तो परिणाव नहीं हो सकते हैं लातिकर यहाँ पर आपसे मैं चुछोड़े सवाल पूछती हूँ उनके जवाब आपसे जाना चाहेंगे कोई ऐसे चीज जिससे आपको डर लगता है मुझे ऐसे कुछ चीजों से डर नहीं लगता पर अगर कोई जंगल कोई कट रहा हो या आग लगी हो जंगल में और उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहें तब डर लगता है कि क्या करें पर वैसे कुछ नहीं जंदगी में एक ऐसा शक्स कोई एक ऐसा शक्स जिसे आप आज इस मुकाम पर खड़ी हैं उस चीज के लिए धन्यवाद बोलना चाहें मेरे फादर जो हूं उन्हीं की वज़े से हूं अकेलेपन का मतलब अपने लिए टाइम सबसे खतनाक पल आज तक आपके लिए क्या र इसे देश में जिसकी भाषा में नहीं जानती हूं वो पल बहुत सबसे शांदार जानवर किसे मानती हैं तुनिया भर के जानवर देखे हैं आपने मुश्किल है कहना सब जानवर शांदार होते हैं अगर अब ये काम नहीं कर रही होती वाइल लाइफ बीलिजिस्ट का तो सार है, यह पैशन है, लेकिन इस पैशन ने कई खतनाक लम्हें भी आये होंगे, कई मुश्किल आये होंगी, कभी हताशा भी होई होगी, प्रेणा कहां से मिलती है कि लगातार करते रहो जब आप प्राकृति में होते हैं और आप जानवरों के साथ रहते हैं तो ऐसी चीजें देखने को मिलती है और ऐसी शांती और सुंदर्ता एक्सपिरियन्स करने को मिलती है कि उस एक पल के लिए आप फिर दुबारा प्रेटन करने के लिए त्यार हो जाते हैं आपके फेवरिट बुक कौनसी है? बच्पन में मैंने एक बुक पड़ी थी हाइडी एक छोटी सी लड़की के बारे में है जो स्विचलन में रहती है अपने बचाओ के लिए अटाक करना चाहती है? जानवर जादातर इंसानों के लिए हानिकारक नहीं होते वो अपने बचाओ के लिए अटाक करते हैं तो अगर आप कभी किसी वान्यपरानी से मिलें आप उसे जगह दें तो वो आपको कभी हानी नहीं परचा देगा आखरी सवाल है ये आपका सपना क्या है? मेरा सपना ये है कि हमारी सरकार हमारे इंडिया की जितनी बायो डिवरसिटी है और इंडिया की इंवार्नमेंट है उसको नंबर वन प्रयोरिटी बनाए ये ये नहीं कह रहे हूं की डिवल्प्मेंट नहीं होना चाहिए पर environmental protection or development equally important components होने चाहिए कोई भी long term plan के लिए बिल्कुल और शायद ऐसा कुछ समभब हो भी पा रहा है क्योंकि हम लगाता है ये भी देख रहे हैं कि आंकरे ये बताते हैं कि हमारी यहां वनक्षेत्र बढ़ रहा है ये और रफ्तार से बड़े यही उमीद करते हैं लेकिन आपका भी जो सपना है वो भी जरूर साकार हो और बहुत मजबूत आधार मिले उसे भी बहुत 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 शुपकाम नाए आपको लटिका चीए बहुत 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 शुक्रिया हमारी सद्पात करने के लिए तेरी हमारी आज कीते जस्वनी डॉक्टर लटिका नाथ जो बागों के संरक्षिन के साथ साथ वन्य जीवों के साथ साथ आधिवासी जनजातियों के लिए भी काम में लगी हुई हैं आज कीते जस्वनी में बस इतना ही अगले हफते फिर होंगे हाजिर एक और ते जस्व के साथ, नमस्कार.